प्रकर यहां पर हमारा माइक कराब हो गया और पॉब्लिक वीटिंग करना मुश्किल लगा तो मैंने तोचा कि हम थोड़ा यूटी के बारे में आचीव कर लें और आप अपना परस्पेक्टर हमें बताई है हम आपको अपना परस्पेक्टर बताते हैं तोरी दिस्कर्शन कर मैं ठीक बात है मैं सबस्का हो कि जब माइक खराब हो गया हम दोरह बात करेंगे वो रिकॉर्ड हो करके जाएगी तो रोग बैतर और अच्छा रिजाल्ट आएगा और क्योंकि सोशल मीडिया से वैल कनेक्टेड है तो सब लोगों को जानका नी मिट जाएगी कि हमारा आप क्या बोल में है यूपी जो 80 सीटे देरा है इसमें 79 सीटे समाजबारी पार्टी कॉंग्रेस इंडिया गडबन दिन जीत रहा है एक जो क्यूटो है उसमें हम और आप लड़ाई में है और इस वार क्यूटो नाम कैसे जपानमार आई है यह क्यूटो क्यूटो जो प्रदान है उन्हां सपना दिखाया था कासी के लोग को कि दुन्या की सबसे बहते की बनेगी क्यूटो तो क्यूटो बनी नहीं बनी enig duties करेंगे और पीर बॉट ढालेंगे इस बार मन वर्जी नहीं चलनी है। मन की बात नहीं चलेगी। हमारे आपकी बात और 140 करोड़ों की बात और सब्दिनान की बात होगी। और आपने देखा हम सब ने देखा कि यूपी को नरेंदे वोदी जी ने विरोजदारी का सेंटर बना और इतनी पर रोजगारी की है, यह जितने बच्छे दिखाई दे रहे हैं, यह जो अगनी वी या पेपर एलिक जिसकी दज़े से इजे नौकरी में मिली है, और यह सब रोजगार नौकरी चाते हैं, बीजेपी ने जो जूटे सपने दिखाई थे, इन्वेस्टमेंट मीट के जो जूटा सबना दिखाई था, डिफेंसेट को का, जो सपने बेचे थे, जी टूंटी रहे, लेकिन इन नौकरी मिली, नरोजगार दिला, आज ये खाली हाथ हैं, तो इसलिए हमें और आप खिल गिलके, जो आपने कहा, जो इंडिया का डूटर के रहा है, कि तीर साथ बक जिसके नौकरी जी जाएगे, उस दिशा में हम लोग काम करेंगे, और पहली नौकरी पकी स्वीम, जिसके माधियंग से हर ग्रैजूएट को नौकरी का अधिकार, बहतरीन ट्रेनिंग और बैंक अकाउंट में तो एक राफ हिपेस साल के, आपने लोट किया, कि मोदी जी ख अधिकार आप अपने पापा के बारे में मुझे मुझे बताएगे, अधिकार आपकी आपने उनसे क्या सीखा, नेता जी और उनके साथ के लोग बिल्को जमीनी रावदीद करते रहे, हाना कि नेता जी खुस्ती, पैलवान और गाउं के ते, आप करते हो कुछी नहीं, मैं अधिकार नेता जी खुल में चला गया तो कुछी नहीं कर पाया, लेकिन नेता जी किसी ने धर्दी पुक्र बोले गए, कि वो जमीन की बात को सुछती थे, घर्दी पर जो लोग इनकी क्या भावना है, उसको लेकर के वो आगे बहाना चाते थे, और आपका इस चेस से, औ आज का लगाव नहीं है, मैंने कितने सालों पर रहना लगाव है, जो इमोशनल कनेक्ट आपका इस शेर से है, वो शाहिद और किसी राजनेतिक परिमार का नहीं होगा, तो नेता जी से उनका हाड़वर्ट और अपने लख्श के लिए लगातार काम कते रहना, जो गैर बना लेकिन हमारे ग्रेक्टिकत या जो सिद्धांत में कभी समझोता नहीं हुआ, सिद्धांत को लेकर के हमने आपके साथ खड़े हुए और कई बार खड़े हुए, और आपकी भी पार्टी सिद्धांत से बहुत करीब रही समाजवादियों के, बट मुझे लगता है कि अब एक नई तरीके के पाक्रशिप बन ली है, क्योंकि जो इस बार हमारा कोपरेशन है, शायद पहले ऐसा कोपरेशन नहीं है, मतलब बिल्कुल सब जुड़ गया है, सबसे अच्छा ये है कि जितना उन्होंने कहा, दो जड़कों की जोड़ी, उतना यूवा आप से, हम से, इ वो चाते हैं कि नौकरी और रोजगार मिले, ये बड़ी भावना है, कि हम से, आप से, ये यूट करेंट कर रहा है, सबसे, सबसे बरी बात, दिल्दाई की चोट, सबसे जादा इन नर्कों को लगती है, हमारी तिंकिंग है, और आप के दिए है, कि ये जो 22 लोगों को, नर ये जो लोगों के पास पैसा पहुंचने से, जो अर्ध व्रवस्ता को लाब मिलेगा, मैं समस्ता हूँ, इनका भागी में बनेगा, और देश के अर्ध व्रवस्ता भी बैतर होगी, ये जुरुवी स्कीम है, कि इनके एकाउंट में पैसा पहुंचे, इससे धोड़ा बहु जीवन इस तर इनका भी अच्छा होगी, नरेंग मोगी की डिवेट से की रखते हैं, क्योंकि वो सच का सामना नहीं करता चाहिए, पूरा उनका जूट का कुपारा है, वो बीजेपी और बीजेपी के लोग मन मर्जी से चलते हैं, अपनी मर्जी से चलते हैं, और उनको जितने विशार एक दूसरे को हम सुनेंगे और एक दूसरे पर भरुचा करेंगे, उतना हमारा लोगतर मज्मूत होगा, ये बीजेपी ये लोगों ने रखेवल हमारी जान को खत्रा पहदा किया है, अलगि लोगतर पो ये समिनान को भी खत्रा पहदा कर रही है, और इसका पूरा पूरा एक्स्टॉर्शन, ED, CBI ये लोग मतलब एक्स्टॉर्ट करने हैं, कई बार सुनने को मिलना है, और सरकार स्रीकार नहीं कर रही है, लगदा कि हमारी सीमा असुरुचित हो गई, और ना चलके आज पास, या सीमा जो चीन से छू रही है, वो बहुत हैं, तो चीन से जहां हमारा सिमाओ का खतरा है, वहीं चीन से हमारे बजार को भी खतरा है, तो कहीं ने कहीं हम लोगों को अपनी manufacturing economy और manufacturing economy को बढ़ाबा देना पड़ेगा, और सर्थ ये जो स्कीम है, पहली नौकणी, पक्की और महायोक्षणी ये manufacturing system को, economic system को jump smart करने के तरी IIT, Polytechnic, Engineering Colleges को, इन सब को ecosystem में लाकर के, मैं समत्कों, युगा नौजमाना को अच्छी नौतरी और रोजगार मिल पाएगा, और हमारा लक्ष है, थी सब हर जात को भागेदारी मिले, space मिले, हर institution में, business में, education के system में, तो वो हमारा हम दोनों का लक्ष है, बिलकुल, और क्य इस समाज एक नहाए जरूरी है, जाती जहना जरूरी है, तो देश के लिए ये बड़ी चीज है, जो दुनिया में, अमरिका है, यूरोप है, अपने उन योगों के लिगों पीछे चुड़ जाते हैं, उनके लिए कुछ काम करते हैं, तो हमारा जो देश जाती के अधार प हम दूरा जिए है। झाल झाल